Hello everyone, welcome back to my channel first time mom. So आज हम बात करेंगे diapers के बारे में। सभी न्यू मॉम्स को ये डाउट रहता है कि अपने baby के लिए कौन सा diaper यूज़ करें, डिस्पोजेबल diapers यूज़ करें या फिर clothdiaper यूज़ करें या फिर cottonnappies यूज़ करें। तो आज इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो एंड तक ज़रूर से देखिए। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैं डेली parenting टिप्स डालती हूँ, तो आपको वो भी पसंद आएगा। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। Diaper एक बहुत ही ज़रूरी हिस्सा होता है baby के इनिशियल ईयर्स में, इसीलिए एक मॉम के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि अपने baby के लिए राइट ऑप्शन चूज़ करें। और इसीलिए हर एक माँ कंफ्यूज होती है कि अपने baby के लिए कौन सा diaper यूज़ करें जो कि उसके लिए बेस्ट हो, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि डिस्पोजेबल diapers हैं, clothdiapers हैं, cottonnappies हैं। तो सब सभी टाइप्स के diapers के अपने बेनिफिट्स एंड ड्रॉबैक्स होते हैं। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे disposablediaper की। disposablediapers के बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं मार्केट में, बहुत सारी ब्रांड्स अवेलेबल हैं एंड disposablediapers लोकल मार्केट्स में एज वेल एज ऑनलाइन बहुत इजीली मिल जाते हैं। तो ये एक अच्छी बात है, इजीली आपको अवेलेबल होता है। एंड disposablediapers बहुत ही कंफर्टेबल होते हैं, यूज़ करने में कन्वीनियंट होते हैं, इवन baby को पहनाने में भी बहुत ही कंफर्टेबल होता है। एंड uh, दूसरी चीज़ ये है कि disposablediapers की एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी ज़्यादा होती है मॉइस्चर की, तो उसकी वजह से आप disposablediapers baby को लंबे समय तक पहना सकते हो। इवन आप throughout night only one diaper पहना के भी रख सकते हो, baby को उससे कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। प्लस अगर आपको किधर बाहर जाना हो घूमने के लिए या फिर मार्केट, मॉल्स वगैरह, तो आप इजीली अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से diapers अपने बैग में कैरी कर सकते हो। एंड नाउ डेज़ तो बहुत सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल रहती है मार्केट, मॉल्स में या गार्डन में या फिर हॉस्पिटल, एयरपोर्ट, सभी जगह पे diaper चेंज करने के लिए डेडिकेटेड प्लेस रहता है और नर्सिंग रूम रहते हैं। तो वहाँ जाके आप इजीली बिगड़ा हुआ diaper डिस्पोज कर सकते हो एंड नया diaper baby को पहना सकते हो। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, इससे डायपरिंग प्रोसेस बहुत इजी एंड कंफर्टेबल हो जाती है। लेकिन डिस्पोजेबल diapers के कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं, जैसे कि disposablediapers से baby की डेलिकेट स्किन को रैशेस होने के चांसेस रहते हैं। नो डाउट हमारे पास उसके लिए रैश क्रीम होती है, लेकिन चांसेस रहते हैं कि उसमें रैशेस हो सकते हैं। And secondly disposablediapers eco friendly भी नहीं है, तो ये चीज़ भी हमें कंसिडर करनी चाहिए। And third and most important is कि disposablediapers कॉस्टली भी रहते हैं, on an average ten to fifteen rupees पर पीस पड़ता है, जो कि बिल्कुल भी जिसको सस्ता नहीं बोला जाता, क्योंकि ये सभी चीज़ें मैटर करती है। ये वन टाइम यूज़ नहीं है, आपका baby ऑन एन एवरेज दो साल तक तो diaper पहनेगा, तो उसके हिसाब से आपको अपना ऑप्शन चूज़ करना चाहिए एंड ये सभी चीज़ें कंसिडर करनी चाहिए।
अब बात करते हैं क्लोथ डायपर्स की। पहले इतने सारे क्लोथ डायपर्स के ऑप्शंस अवेलेबल नहीं थे, लेकिन नाउ डेज़ बहुत सारी ब्रांड्स आ रही हैं एंड अच्छे अच्छी ऑप्शंस के साथ आ रही हैं। क्लोथ डायपर्स की मेन बेनिफिट ये होता है कि वो क्लोथ के होते हैं एंड ब्रीदेबल मटेरियल वो लोग यूज़ करते हैं, तो उससे आपके बेबी को बहुत ही कंफर्टेबल होता है पहनने के लिए। प्लस उसकी डेलिकेट स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है, रैशेज़ होने के चांसेस कम हो जाते हैं compare to disposable diapers. Plus ये इको फ्रेंडली भी होते हैं एंड क्लोथ डायपर्स आप रीयूज़ कर सकते हो। नो डाउट वो भी कॉस्टली ही होते हैं जैसे कि डिस्पोजेबल डायपर्स हैं, लेकिन क्लोथ डायपर्स में क्या है, आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट रहता है, आपने एक बार परचेस कर लिया फिर आप उसको रीयूज़ कर सकते हो अगेन एंड अगेन। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। एंड क्लोथ डायपर्स में आपको different design and different colours भी मिलते हैं, तो वो बच्चों को बहुत पसंद आते हैं डिफरेंट कलर एंड डिज़ाइंस के डायपर्स। तो ये एक ऑप्शन इसमें मिलता है जो कि डिस्पोजेबल डायपर्स में नहीं रहता है, तो ये चीज़ भी इसका प्लस पॉइंट है। लेकिन उसके कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं जो हम अब देखेंगे। क्लोथ डायपर्स की absorption capacity compare to disposable diaper इतनी ज़्यादा नहीं रहती है। नो डाउट उसके अंदर सोकिंग पैड्स आते हैं, लेकिन वो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, इसकी वजह से आपको फ्रिक्वेंटली डायपर्स चेंज करना पड़ता है। एंड क्योंकि क्लोथ डायपर्स रीयूजेबल है, आपको उसको प्रॉपर मेंटेन करना पड़ता है, प्रॉपर वॉश करना पड़ता है, उसको ड्राई करना पड़ता है, तो ये एक मेंटेनेंस उसका प्रॉपर होना चाहिए। एंड अगर आप ट्रैवल कर रहे हो एंड ऐसे टाइम पे अगर आपने क्लोथ डायपर यूज़ किया है तो आ, उसको डायपर चेंज करने की प्रोसेस थोड़ी मैसी हो सकती है, क्योंकि ड्यूरिंग ट्रैवल आप उसको मेंटेन नहीं कर पाते, आपको वॉश करने की कोई फैसिलिटी नहीं मिलती है, ना कि आप उस उसको ड्राई कर सकते हो। तो ऐसे टाइम पे disposablediaper ज़्यादा कन्वीनियंट एंड कंफर्टेबल रहते हैं। अब बात करते हैं cottonnappies की। cottonnappies एक बहुत ही पुराना तरीका है बेबी के डायपरिंग के लिए एंड बहुत ही कंफर्टेबल तरीका है, क्योंकि कॉटन मटेरियल से बेबी के डेलिकेट स्किन को रैशेज होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। एंड अगर आप घर पे रहते हो, आपके पास टाइम है, तो आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको फ्रिक्वेंटली चेंज करना पड़ता है, तो आपके पास टाइम है तो आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। अभी मेरी छोटी बेटी दो महीने की है, तो मैं उसके लिए दिन में cottonnappies यूज़ कर, करती हूँ, जिससे उसको थोड़ा कंफर्ट मिले। एंड दिन में मेरे पास टाइम रहता है तो मैं फ्रिक्वेंटली चेंज करती रहती हूँ, लेकिन मैं नाइट में उसको disposablediaper पहनाती हूँ, जिससे कि उसको अच्छी नींद मिले एंड हमें भी फ्रिक्वेंटली चेंज ना करना पड़े। तो ऐसे ही आप सिचुएशन एंड टाइम के हिसाब से डायपर ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। अगर आपके बेबी को वैक्सीन शॉट मिला है तो ऐसे टाइम पे भी क्या होता है कि वो बेबी ऑलरेडी पेन में होता है, उसको फीवर होता है, तो ऐसे टाइम में आप disposablediaper यूज़ कर लो, जिससे कि आपको अगेन एंड अगेन चेंज ना करना पड़े एंड बेबी को भी कंफर्ट मिले। तो यही सब डिफरेंट टाइप्स के डायपर्स थे, disposable diapers, cloth diaper and cottonnappies. तो आप अपने हिसाब से, अपने बेबी के कंफर्ट के हिसाब से एंड अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आप अपना ऑप्शन चूज़ कर सकते हो।
और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप प्लीज़ कोई भी मदर की चॉइस को जज ना करें। कभी कभी कुछ लोग प्राउड लेते हैं कि हम तो सिर्फ कॉटन यूज़ करते हैं, क्लोथ डायपर्स ही यूज़ कर, करते हैं, तो वो बहुत अच्छी चीज़ है कि आप अपने बच्चों के लिए ये करते हो, लेकिन सभी माँ नहीं कर पाती है, उनकी सिचुएशन, प्रायोरिटीज़, सर्कमस्टेंसेस अलग रहते हैं। तो प्लीज़ डोंट जज एनीवन। एंड इसकी, इससे क्या होता है कि कभी कभी कुछ माँ इससे गिल्ट फील करने लगती है, उनको ऐसा लगता है कि मैं अपने बच्चे के लिए नहीं अच्छा कर रही हूँ। तो प्लीज़ ऐसी चीज़ बिल्कुल ना करें। एंड और एक चीज़ कि इट्स ओके, आप क्लोथ यूज़ करो या फिर कॉटन डायपर्स यूज़ करो या फिर डिस्पोजेबल यूज़ करो, वो अपनी चॉइस है। आप एक मदर हो, आप अपने बच्चे के लिए जो भी करोगे बेस्ट ही करोगे। तो प्लीज़ किसी के बोलने से या ऐसे किसी के इन्फ्लुएंस में आके ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, गिल्ट फील करने की ज़रूरत नहीं है। आप वही सिलेक्ट करें जो कि आपके लिए कंफर्टेबल हो, आपके बेबी के लिए कंफर्टेबल हो एंड कन्वीनियंट हो। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था। आई होप कि आपको ये हेल्पफुल होगा एंड अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। एंड अगर आ, और कोई टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी मुझे कमेंट में बताइए, मैं डेफिनेटली उसके ऊपर काम करूँगी। So till then take care and bye bye.